Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे SEBI के जो नए रेगुलेशंस हैं। आपको पता होगा कि SEBI ने छह नए रूल्स इंट्रोड्यूस किए हैं जो कि आने वाले कुछ महीनों में लागू हो जाएंगे। इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था जिसमें कि जो छह नए रूल्स इंट्रोड्यूस होने वाले हैं उसको डिटेल में समझाया था। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि भाई जो इसमें से एक रूल है वो ये कहता है कि जो निफ्टी फिफ्टी या बैंक निफ्टी या जितने भी इंडेक्स डेरिवेटिव्स होते हैं उनका जो कॉन्ट्रैक्ट साइज आज की डेट में पांच से दस लाख रुपए के बीच में होता है, इसको SEBI ने बोला है कि भाई पंद्रह से बीस लाख रुपए के बीच में होना चाहिए। और ये जो नियम है ये बीस नवंबर दो हज़ार चौबीस से लागू हो जाएगा। तो ऐसे में हम डिस्कस करेंगे कि भाई जो आपके लॉन्ग डेटेड डेरिवेटिव्स हैं, क्योंकि आपको पता है कि जो इंडेक्स ऑप्शंस होते हैं वो आप कई सालों बाद के भी उसमें भी ट्रेड कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको ऑप्शन में ट्रेड करना है तो अभी भी आप दो हज़ार अट्ठाईस के किसी क्वार्टर का जो ऑप्शन है उसको बाय या सेल कर सकते हैं। फ्यूचर भी जो होते हैं वो अगले तीन महीने के यानी कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के ओपन है आज की डेट में। तो हम डिस्कस करेंगे कि भाई अगर आपकी एग्जिस्टिंग पोजीशन है बीस नवंबर दो हज़ार चौबीस के बाद वाली डेरिवेटिव पोजीशन में तो उसका क्या होगा। और इसके अलावा हम ये भी डिस्कस करेंगे कि भाई इससे ओवरऑल क्या आपके ब्रोकरेज चार्जेस बढ़ेंगे या उस पर कोई इंपैक्ट पड़ेगा। तो इन सभी बातों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम जो SEBI के छह नए रूल्स हैं जो कि आने वाले कुछ महीनों में लागू होने वाले हैं उसके बारे में क्विकली उनको समराइज करेंगे, क्योंकि हो सकता है कि आपने मेरा पुराना वीडियो ना देखा हो। तो बेस सेटअप करने के लिए हम क्विकली ये जो छह नए नियम है इनको समझेंगे। तो सबसे पहला जो नियम है वो ये है कि कॉन्ट्रैक्ट साइज जो है डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स का, तो ये जो इंपैक्ट है वो सिर्फ डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स पे पड़ेगा, यानी कि अगर आप इंडिविजुअल स्टॉक में ट्रेड करते हैं तो इसका कोई इंपैक्ट नहीं होगा। तो अगर आप जैसे बैंक निफ्टी या निफ्टी फिफ्टी या फिन निफ्टी इन सभी में ट्रेड करते हैं तो इससे आपको इंपैक्ट होगा। जो इनका कॉन्ट्रैक्ट साइज अभी पांच से दस लाख रुपए के बीच में रहता था, जैसे कि आप बोल सकते हैं अगर निफ्टी फिफ्टी पच्चीस हजार के आसपास ट्रेड कर रहा है और उसमें पच्चीस शेयर हैं तो इसका जो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है वो आपको छह लाख पच्चीस हजार साढ़े छह लाख के आसपास मिलेगा। और वहीं बैंक निफ्टी अगर पचास हजार के आसपास ट्रेड कर रहा है और उसमें पंद्रह शेयर हैं तो आपको साढ़े सात आठ लाख के आसपास उसका कॉन्ट्रैक्ट साइज मिलेगा। तो हमेशा ये पांच से दस लाख के बीच में रहता था। जैसे ये बढ़ जाता था तो नंबर ऑफ शेयर्स एक लॉट में कम कर दिए जाते थे और कम हो जाता था तो नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ा दिए जाते थे, ताकि ओवरऑल जो कॉन्ट्रैक्ट साइज है वो पांच से दस लाख के बीच में रहे। लेकिन बीस नवंबर दो हज़ार चौबीस से जो नया कॉन्ट्रैक्ट साइज है वो पंद्रह से बीस लाख होगा। इनिशियली पंद्रह लाख रखा जाएगा, उसके बाद जब भी रिव्यू होगा तो ये देखा जाएगा कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट साइज है पंद्रह से बीस लाख के बीच में रहे। तो अगर ये कम होने लगेगा तो नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ा दिए जाएंगे और बढ़ने लगेगा तो नंबर ऑफ शेयर्स को कम कर दिया जाएगा। तो इसका आपके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा? एक तो आपके मार्जिन्स बढ़ जाएंगे, क्योंकि जब अभी आप एक जो ट्रेड लेते थे एक कॉन्ट्रैक्ट में आपको जो मार्जिन लगभग एक फ्यूचर या ऑप्शन ऑप्शन को अगर बेचते थे या फ्यूचर में आप ट्रेड करते थे तो पिचहत्तर हजार से एक लाख का मान लीजिए कि मोटा मोटी आपका मार्जिन होता था, वो मनी अब लगभग ढाई से तीन गुना बढ़ जाएगी। इसके अलावा क्योंकि पंद्रह लाख करने के चक्कर में जो लॉन्गर डेटेड ऑप्शन है उसमें ऑड लॉट होगा, इसी को हम डिस्कस करेंगे कि भाई इसका क्या इंपैक्ट हो सकता है अगले पेज पे। तो ये सब इंपैक्ट आपके ऊपर होंगे इस चेंज की वजह से। इसके अलावा दूसरा जो कैलेंडर स्प्रेड बेनिफिट होता है एक्सपायरी डे पे वो नहीं मिलेगा। कई बार क्या होता है कि अगर आपने स्प्रेड पोजीशन बनाई हुई है, जैसे कि एक कॉल खरीदी हुई है और एक कॉल बेची हुई है, चाहे वो डिफरेंट मंथ्स की हो, तो आपके मार्जिन कम हो जाते थे। लेकिन ये मार्जिन अब जो भी बेनिफिट मिलता था आपको स्प्रेड का, ये अब आपको एक्सपायरी पे नहीं मिलेगा। ये चेंज एक फरवरी दो हज़ार पच्चीस से लागू होगा। तो ये अगर आप चाहें तो इस पेज का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये आपको सारी समरी दे देगा जो भी चेंजेस हुए हैं। इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा? ऑब्वियसली आपको एक्सपायरी डे वाले दिन फुल मार्जिन चाहिए होगा, उससे आपके मार्जिन की रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी। इसके अलावा तीसरा रूल है लिमिटिंग वीकली एक्सपायरी कॉन्ट्रैक्ट। अभी आपको पता होगा हर दिन कोई ना कोई कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होता है, जैसे कि मंडे को I think mid cap Nifty होता है, ट्यूसडे को फिर फिन निफ्टी होता है, वेंसडे को आपका बैंक निफ्टी होता है, थर्सडे को निफ्टी फिफ्टी और फ्राइडे को बी एस ई के जो सेंसेक्स वगैरह हैं वो एक्सपायर होते हैं। तो आने वाले टाइम में यानी कि बीस नवंबर दो हज़ार चौबीस से सिर्फ एक ही बेंचमार्क इंडेक्स है, उसकी वीकली एक्सपायरी होगी। वो बी एस ई और एन एस ई के ऊपर होगा कि वो किसे चूज करते हैं। बी एस ई ने I think already choose कर लिया है कि वो जो बैंकेक्स उनका इंडेक्स है उसको वीकली कंटिन्यू करेंगे और सेंसेक्स को मंथली में शिफ्ट कर देंगे। और एन एस ई को अभी चूज करना है, I think वो भी बैंक निफ्टी को ही चूज करेंगे क्योंकि इनका वॉल्यूम मेजरली इसी से आता है। चौथा जो चेंज है वो है additional margin on expiry day. दो परसेंट जो एक्सट्रीम लॉस मार्जिन है उसको शॉर्ट पोजीशन, अगर आपकी ऑप्शन में शॉर्ट पोजीशन है यानी आपको बेच रखा है तो ये बीस नवंबर से आपके जो मार्जिन है एक्सपायरी डे वाले दिन वो बढ़ जाएंगे। तो इससे लगभग दो परसेंट आप ये बोल सकते हैं कि लगभग बारह हजार पांच सौ रुपए के आसपास का मार्जिन आपका बढ़ जाएगा।
और इसके अलावा अपफ्रंट कलेक्शन ऑफ प्रीमियम, ये बहुत ही कम ब्रोकर ऑफर करते हैं, जो छोटे ब्रोकर होते हैं वही ऑफर करते हैं, तो इसका कोई खास इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। और छठा है intraday monitoring of position limit, इसका भी आ, हम जैसे छोटे मोटे ट्रेडर्स को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आ, क्योंकि इसमें जो क्लाइंट्स पांच परसेंट और जैसे ब्रोकर पंद्रह परसेंट ऑफ the overall जो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स का होल्ड करते हैं उन्हीं को ही आ, इस रूल से इंपैक्ट होगा कि अब वो इस इसकी मॉनिटरिंग चार बार की जाएगी दिन में और पेनल्टी लगाई जाएगी अगर वो इस पोजीशन से ज्यादा पोजीशन होल्ड करते हैं। तो ये एक समरी है। और अब अगर बात की जाए लॉन्ग डेटेड डेरिवेटिव्स की, तो ये लॉन्ग डेटेड डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, तो आप देख सकते हैं जैसे अगर आप इंडिविजुअल स्टॉक में फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो आपके पास जो ऑप्शन होती है वो सिर्फ तीन महीने की होती है, यानी कि करंट मंथ जैसे अक्टूबर, नेक्स्ट मंथ नवंबर और फार मंथ दिसंबर। तो आप इन्हीं तीन महीने में ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन इंडेक्स के केस में एक तो वीकली ऑब्वियसली आपके पास ऑप्शंस होती हैं ऑप्शन के केस में, और इसके अलावा आप लॉन्ग डेटेड जैसे निफ्टी फिफ्टी अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं, इसमें कोई पोजीशन लेना चाहते हैं, तो आप दो हज़ार उनतीस के जून क्वार्टर तक की पोजीशन ले सकते हैं। हालांकि इसमें वॉल्यूम आपको बहुत कम मिलेगा, लेकिन हो सकता है कि कुछ पोजीशन ऑलरेडी ओपन हो। लेकिन अगर आप दो हज़ार पच्चीस के आसपास की पोजीशंस देखेंगे तो काफी सारी आपको पोजीशंस मिल जाएगी। लोग इतनी दूर पे क्यों ट्रेड करते हैं? हेजिंग के लिए करते हैं। जैसे मान लीजिए किसी के पास बहुत सारे डिलीवरी में स्टॉक्स हैं और वो चाहते हैं कि भाई उसकी इंश्योरेंस रहे, तो वो दूर की एक पुट ऑप्शन बाय करके रख सकते हैं। इसके अलावा कुछ स्पेकुलेशन के लिए भी भाई फ्यूचर में आपको लगता है कि एक पर्टिकुलर स्टॉक में कुछ मूवमेंट आने वाली है, तो आप रादर देन उसकी डिलीवरी अभी से लेके बैठ जाएं, आप एक कॉल ऑप्शन लेके बैठ सकते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं जो ऑप्शन में बहुत लंबे लॉन्ग डेटेड कॉन्ट्रैक्ट्स भी ओपन होते हैं। सिमिलरली बैंक निफ्टी में भी आप देख सकते हैं आपको दो हज़ार पच्चीस तक की पोजीशन दिख जाएंगी। इसके अलावा जो फ्यूचर्स होते हैं ऑब्वियसली उसमें भी दिसंबर तक की पोजीशन है, तो बीस नवंबर को जब हमारा कॉन्ट्रैक्ट साइज बढ़ जाएगा, यानी कि पांच से दस लाख की बजाय लगभग पंद्रह से बीस लाख के बीच में हो जाएगा, तो भी आपकी कुछ पोजीशन जो आज की डेट में आपने बीस नवंबर के बाद ले रखी है, जैसे कि मार्च दो हज़ार पच्चीस की, दिसंबर दो हज़ार चौबीस की, या इवन और भी कुछ छब्बीस सत्ताईस की कोई पोजीशन ले रखी है, तो उनका क्या होगा? तो उसके ऊपर ऑब्वियसली लाइक एन एस ई हो सकता है कि आने वाले दिनों में एन एस ई या ब्रोकर आपके साथ और इंफॉर्मेशन शेयर करे, क्योंकि ये बहुत बड़ा चेंज है जिसमें कि स्पेसिफिकली SEBI के इंस्ट्रक्शन पे ये सब किया जा रहा है, तो हो सकता है कि कुछ रिलीफ दिया जाए। बट अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो उस केस में क्या होता है कि जो आपकी करंट पोजीशन है आपको उसको एडजस्ट करना पड़ता है, और करंट पोजीशन इस बार एडजस्ट करनी आपको थोड़ी डिफिकल्ट होगी, क्योंकि नॉर्मली जब SEBI रिव्यू सॉरी जब रिव्यू किया जाता था इससे पहले तो उसमें आपको ज्यादातर कोशिश की जाती थी कि मल्टीपल्स में, जैसे पच्चीस की बजाय पचास शेयर का किया जाए, ताकि आपके लिए आसान हो कि अगर आपके पास एक पोजीशन है आप सिंपली एक पोजीशन और लेकर के आप आराम से उसमें ट्रेड कर पाएं। लेकिन अब आप देखेंगे जैसे निफ्टी फिफ्टी में आज की डेट में पच्चीस शेयर का एक लॉट है, लेकिन माना जा रहा है कि अगर इसको पंद्रह लाख करना पड़ेगा और ये अगर पच्चीस हजार के आसपास ही रहता है हमारा जो इंडेक्स, तो आपको लगभग साठ शेयर करने पड़ेंगे। तो आज की डेट में मान लीजिए आपके पास अगर चार पोजीशंस हैं निफ्टी फिफ्टी की लॉन्ग डेटेड में, तो आपके पास सौ शेयर की पोजीशंस हैं और जो नया लॉट होगा वो साठ का होगा, तो अगर आप दो पोजीशन में भी कन्वर्ट करते तो एक सौ बीस हो जाएगा। ऑब्वियसली अगर आपके ये ज्यादा होगा नंबर ऑफ शेयर्स ओवरऑल तो आपका मार्जिन रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी। तो हो सकता है कि आपको ये जो सभी पोजीशन है इसको क्लोज करना पड़े और नई पोजीशन नए लॉट के हिसाब से बनानी पड़े। तो इसके लिए आप रेडी रहें। अगर आपके पास कोई लॉन्ग डेटेड पोजीशन नहीं है तो इस टाइम पे बहुत ही केयरफुल रहें, इसको समझें कि इस चेंज का क्या इंपैक्ट हो सकता है। हो सकता है कि क्योंकि ये बड़ा चेंज है तो शायद SEBI ये अलाउ करे कि भाई जो एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट है वो अपनी एक्सपायरी तक सेम लॉट में ही रहेंगे। हालांकि ये मुश्किल है, उसमें भी लिक्विडिटी काफी कम हो जाएगी क्योंकि जो नया नया जो ट्रेड आएगा वो सब नए लॉट के हिसाब से आएगा। तो हिस्टोरिकली अगर हम देखें तो आपको सारी पोजीशन एडजस्ट करनी पड़ेंगी नए लॉट के हिसाब से। तो अगर आपके पास पोजीशंस हैं तो केयरफुली उसको कोशिश कीजिए कि आप एग्जिट कर सकते हो, और अगर नहीं है तो इसको बनाते हुए आप थोड़ा ध्यान रखिए क्योंकि ये काफी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है कि सडनली आपको पोजीशन बीस नवंबर से पहले क्लोज करनी पड़ सकती है और हो सकता है कि उतना आपके पास मार्जिन ना हो, क्योंकि पच्चीस शेयर की मान लो आपने एक ही लॉट ले रखा है तो उसको अगर आप साठ में लेके जाएंगे तो आपका जो मार्जिन रिक्वायरमेंट है वो दो से तीन गुना या इवन प्रीमियम, अगर आपने ऑप्शन बाय भी कर रखा है प्रीमियम भी बढ़ जाएगा। तो इस तरह से रिस्क है। सिमिलरली बैंक निफ्टी में पंद्रह की बजाय तीस होने की उम्मीद है, क्योंकि अभी साढ़े सात आठ लाख के बीच का कॉन्ट्रैक्ट है, हो सकता है तीस शेयर का हो जाए। तो इसमें डबल है, अगर आपके पास जैसे दो पोजीशन है तो आपको कोई ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं होगी क्योंकि अभी भी तीस शेयर है, वो दो पोजीशन आप एक पोजीशन में रोल ओवर कर सकते हैं। फिर निफ्टी पच्चीस की जगह पैंसठ, यहाँ पे भी आपको सोचना पड़ेगा। हालांकि यहाँ पे लॉन्ग जो डेटेड ट्रेड है वो कम ही होते हैं, बट फ्यूचर के कुछ सौदे ओपन हो सकते हैं। निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में दस की बजाय बीस, मिड कैप निफ्टी में पचास की जगह एक सौ पंद्रह, सेंसेक्स में दस की जगह बीस और बैंक एक्स में पंद्रह की जगह पच्चीस पोजीशन होने की उम्मीद है। अगेन ये अप्रोक्सीमेट लॉट साइजेस हैं, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो लगभग हम पंद्रह लाख के आसपास आ जाते हैं, जो कि इनिशियल SEBI की इंस्ट्रक्शंस है कि भाई पंद्रह लाख से शुरू कीजिए और उसके बाद रिव्यू के टाइम पे पंद्रह से बीस लाख में रखिए। ये एक्चुअल नंबर अभी आएगा, लेकिन अगर आप लॉन्ग डेटेड पोजीशंस में ट्रेड करते हैं तो आप बहुत ध्यान रखिए कि आप एक्स्ट्रा पोजीशंस तो ना बनाएं जितना बच सकते हैं, और अगर बनानी भी है तो आप इसके लिए तैयार रहें कि हो सकता है बीस नवंबर से पहले आपको उन पोजीशंस पे रोल ओवर करना पड़े।
इसके अलावा अगर बात की जाए कि भाई इसका क्या कोई ब्रोकरेज पे इम्पैक्ट पड़ेगा या सब कुछ वैसा ही रहेगा, तो इसके ऊपर तीन अक्टूबर में, यानी कि एक अक्टूबर को ये रूल आए थे, तीन अक्टूबर को जो जीरोधा के सी ई ओ हैं नितिन कामत जी, उन्होंने एक ट्वीट किया था और अपना पक्ष रखा था, यानी कि अपना उन्होंने एक्सप्लेन किया था कि उनके हिसाब से इसका क्या इम्पैक्ट होगा। तो उनके हिसाब से जो जीरोधा है उनके जो F एन ओ के ट्रेड्स वॉल्यूम होता है उसमें साठ परसेंट तक की कमी आ सकती है और ओवरऑल जो जीरोधा के टोटल ऑर्डर होते हैं उसमें तीस परसेंट की कमी आ सकती है। तो अगर इतना वॉल्यूम कम होगा तो इनकी ब्रोकरेज टोटल कम हो जाएगी, तो उस केस में इनको अगर अपनी कमाई मेंटेन करनी है तो ब्रोकरेज बढ़ानी पड़ेगी। और इनका भी कहना है कि भाई एक तो जो सिंगल वीकली एक्सपायरी है उसकी वजह से इनको इम्पैक्ट पड़ेगा और दूसरा कॉन्ट्रैक्ट साइज बढ़ने की वजह से हो सकता है कि इसकी वजह से काफी लोग ट्रेड करना बंद कर दे जिनका कि लिमिटेड मार्जिन होता है, तो इससे इनको लग रहा है कि वॉल्यूम कम होगा। लेकिन ये आ, क्या प्राइस बढ़ाएंगे? ऑब्वियसली इनको बढ़ाना पड़ेगा अगर इतना बड़ा इंपैक्ट होता है, लेकिन उन्होंने कहा है पहले ये इफेक्ट देखेंगे, जब ये रूल नए आ जाते हैं बीस नवंबर के बाद, उसके बाद ही ये डिसीजन लेंगे कि इनको ब्रोकरेज फीस बढ़ानी है या नहीं। जैसे हो सकता है कि अभी वीकली बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट हैं, लेकिन जब एक रह जाए तो उसमें वॉल्यूम बहुत ज्यादा बढ़ जाए बैंक निफ्टी या बैंक एक्स में, तो उससे इनके जो लॉसेज हैं या वॉल्यूम लॉस वगैरह का रिस्क है वो कम हो जाए। तो I think ये इसको थोड़ा सा देखने के बाद ही इसके ऊपर कोई डिसीजन लेंगे। लेकिन इसके लिए भी आप तैयार रहिए कि हो सकता है कि आपका ब्रोकर आने वाले टाइम में आपके जो ब्रोकरेज चार्जेस है वो बढ़ा दे। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। और अगर आपके पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है या पुरानी कोई आपकी हिस्ट्री है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए, सबके लिए यूजफुल होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.